कि आपका स्वागत है आए दोस्तों एक स्पेशल बॉक्स हमारे पास आ चुका है सैमसंग की तरफ से और यहां पर लिखा है ऑसम रुहेज जी हां इसमें सैमसंग गेलेक्सी ए 55 और आपको देनी जारा बात करेंगे सैमसंग गेलेक्सी ए 55 फाइब बारे में बताएंगे वैसे यहां से निकाल देते हैं और अंदर आप देखेंगे इस तरीकी से आपको दो बॉक्स मिलते हैं एक लिफाफा यहां पर दिया गया है जिसमें सारी इंफोमेशन मेंशन की गई है उन्होंने मुझे कुछ नॉक्स के बारे में बताया है सैमसंग वालेट की बात करिए और उसी के साथ एक और यहां पर बॉक्स है यह सैमसंग का गेलेक्सी फिट 3 अगर आपको इस पर वीडियो देखना है तो मुझे जरू बताना यह कुछ इस तरीके का ह है आप देखेंगे बहुत ही बड़िया स्लिम ट्रिम बड़ी सी डिस्पले है तो फिट के अंदर एक और मेंबर आ चुका है तो इसकी वीडियो देखना है तो आप मुझे जरूर बताना पहले आपर 835 को बाहर निकाल दिया है और यह देखेंगे आपको बॉक्स में फोन म मिलता है आपको कुछ कागजात और टाइप सी केबल और सीरे आते हैं अब हम हमारे सैंसंग गलेक्सी ए 55 की तरफ डिजाइन और बिल्ड की बात करते हैं तो पीछे आपको ग्लास बैक मिलता है दिखने में दोस्तों सिमिलर है एफिफिफ्टी फोन से आप उसको कंपैर कर स इतना ही नहीं आई पी 67 की आपको रेटिंग्स भी मिलती वाटर रड़ रस रिजिस्टेंट है और साधे साथ जो फ्रेम्स यहां पर है वह भी आपको मेटल में देखने को मिलते हैं और यहां पर दोस्तों ऐसा ब्रस्ट मेटल डिजाइन दी गई है वालिम बटन के साथ त रिसाइकल्ड मटेरियल का इस्तेमाल किये गया और एक चीज़ आपको बताना भूल किया तो बॉक्स में भी काफी रिसाइकल्ड मटेरियल का इस्तेमाल किये गये तो काफी एंड्माइमेंटल फ्रेंडली यह स्मार्टफोन है जैसे 8.2 mm की थीकनेस तीकनेस अच्छी है 213 124.12 ग्राम का आपको मिलता है तो कैट एवियर साइट पर आपको मिलता है बाकि इसे के साथ आपको यहापर अंडे इस पर पिंग के पिन्ग ज स्टेरियो स्पीकर्स मिलते एक आपको नीचे एक आपको यह पीस में तो स्पीकर्स की जो ऑडियो क्वालिटी वह बहुत अच्छी है बेस भी आप लाउडनेस भी काफी अच्छा ज्यादा डिस्टोर्शन नहीं है और हाइबिरिट स्लोड आपको मिलता है लेकिन इसमें आपको e-sim का भी सपोर्ट दिया गया है औरल जो बिल्ड क्वालिटी वह काफी प्रीमिय में यह तो बनता ही है परफॉर्मस की बात करते हैं इसमें एक जीनोस 1480 अभी ज्यादा जजमत करिए क्योंकि यह चिपसेट में काफी जिसकों में AI भी बोलते हैं वो लगबग 167% इंप्रुमेंट्स लेकिया है उससे कंपेर करें तो और CPU उसमें 15% है और GPU की बात करें तो 32% है तो यहां पर अगर आप देखो कि तो CPU, GPU, NPU तीनों में यहां पर इसने काफी इंप्रुमेंट्स लेकिया आ चुका है और यह 4NM यहां पर बेश्टे यह भी आपको काफी अच्छा मिलते हैं एंड्रू स्कोर्स बहुत ही इंप्रेसिव थे सात लाग से ज्यादा थे और यहां पर CPU ठॉट्लिंग भी काफी अच्छा था मतलब 86% का मैंने स्कोर देखा जो मैं काफी इंप्रेस था थर्मल्स इसके यहां प और ग्राफिक्स कच्छी पिहां पर उन्होंने इस्तेमाल किया है वैसे उसी के साथ अगर गेमिंग की बात करें तो बीजी माइए कॉल अफ दूटी जो बेसिक जितने गेम से आप सब हाई ग्राफिक्स पर सेट करके खेल सकते हैं ग्राफिक्स काफी स्मूथ रहती है लॉ के साथ इसमें जो गेमिंग परफॉर्मेंस से वह काफी बढ़िया है कैमरी की बात करते हैं 50 मेगा पिक्सल प्राइमरी सेंसर जिसमें आपको ओएस मिलता है मैक्स 4 की वीडियो शूट कर सकते है 30 fps पे f1.8 का अपर चरें और इस बार आपको पहली बार एस सेरीस में सूपर HDR विडियो मिलता है बिसिकली यह डे में डामिक रेंज को कंट्रोल करता है और नाइट मैं आपको ब्राइट विडियो कालिटी दे की और नाइट की दोनों दिखा रहा अभी से ही और आप क्वालिटी देखेंगे तो काफी कंट्रोल ने और बहुत ही बढ़िया स्टेवला सकते हैं बाकि आपको 12 Megapixel का अल्टरवेट सेंसर मिलता है इस पर वाइड एंगल फोटोज आए वह काफी अच्छे निकल रहा है ज्यादा कलर शिफ्टिंग के इश्यूस भी नहीं थे और आपको 5 Megapixel का मैक्रो सेंसर मिलता है उसी के साथ आपको 32 Megapixel की सेल्फी मिलती है और यहाँ पर भी एकजिनोस 1480 में NPU को इंक्रीस किया गया है 167 परसंट तो AI का पूरा काम सैमसंग ने इस बार इसके कैमरे मिली है जो की लेना चाहिए था और यहाँ पर अगर आप देखो कि तो आपको सारे फीचर सिंगल टेक के मिलेंगे ऑबजेक्ट एरेजर आपको यहाँ पर मिलता है कोई भी अगर आपको अब्जेक्ट निकालना वह आप निकाल सकते हैं इमेज को एनांस करना या रिमास्टर करना है वह भी आप यहाँ पर कर सकते है शॉट शरजेशन आपको यहाँ पर मिलता है अगर आप फोटो क्लिक करते तो अगर आप प्रॉपर फ्रेम में नहीं है तो आपको आपको ऑटमेटिकली फोटो के व्यू फाइंडर में ही बता साथ अगर कुछ फोटो देखे दे के तो बहुत अच्छे निकल कराएं तैनामिक रींज काफी बढ़िया है इसमें जो कलर्स है बहुत अच्छे पोर्ट्रेट अल्रडी आपको मैंने बता दिया और सेल्फी फोटो भी देखेंगे तो काफी अच्छे निकल करा एं वैसे ना इंफिनिटी ओ डिस्प्ले सेंटर पंचोल है काफी चोटा है चिन कम है लेकिन आपको ऊपर नीचे लेफ राइट में ब्लैक बॉर्डर देखने को मिलते हैं बाकि उसके अलावा 120 हर्ट की हाई रिफ्रेश एक मिलती है तो स्मूधनेस काफी अच्छी है लेकिन जो टिपिकल इस विक्तिस प्लस की प्रडेक्शन भी आपको मिलती है यह जो बैक प्रडेक्शन दिया था वो डिस्प्ले पर भी दिया है यह बहुत अच्छा लगा मुझे जो उन्होंने यहां पर किया है तो यह जो फोन है मैं ज्यादा जोड़ से उपर से मैं ट्राइए नहीं करता और इसमें चार साल की यर्लियोस अपडेट्स और पांच साल की सिक्यूरिटी पैचेस आपको मिलते हैं तो अपडेट्स काफी लॉंगर आपको मिलते हैं कुछ प्री इंस्टॉल्ड आप समने देखा था फोन पे स्नैपचैट डेली हंट मिंत्रा लेकिन आप इनको निकाल आपको यहां पर मिल जाती है आपको एक सेक्यूरिटी डैश्बोर्ट मिलता है और तो ब्लॉकर वाला आपको फीचर मिलता है उसी के साथ आपको वोईस वोकस भी मिलता है अगर आपको बैग्राउंड की नॉइस को कैंसल करना है जब आप आउट्डोर में कॉल करते हैं त यहां पर आपको 25W fast charging का support मिलता है जैसी कि आपने देखा charger में आपको box नहीं मिलेगा box में आपको charger नहीं मिलेगा ति मैंने क्या बोलती है कभी-कभी शूट करते करते हैं ओपर नेचे हो जाता है एनिवेस आपको 0-100% चार्ज करना है तो 1-10 minutes के आसपास यह full charge हो जाता है और हमने कुछ इसमें normal battery drain test आपको एक educational purpose के लिए करने के लिए किया जहां पर आपको देखेंगे हमने 8 बच के पचा 53 minutes के आसपास सुबा के अंदर इसमें 42% था हमने 2 घंटा यहां पर जो वीडियो प्लेबेक किया और यह लगबग सिफ 15% ड्रॉप इससे on average यह पता लग स दिये गए है जैसी कि मैंने कहां आपको e-sim का भी support मिल जाता है आपको यहां पर camera to API है आपको widewind L1 मिलता है उसी के साथ आपको यहां पर Bluetooth Wi-Fi 6 यहां पर दिया गया है NFC भी आपको मिलता है और सारे senses का आपको support मिलता है अब जाते जाते हैं price की तो price as always मुझे नहीं पता है launch से पहले video बन जाती है तो description में comment में हम add कर देंगे लेकिन यहां पर आपको बता देते हैं कि Samsung Galaxy A55 में आपको 8256 आपको मिलेगा और first time ever A series में इस बार आपको 12GB वाला variant मिलेगा with 256GB storage जी हां तो आप decide कर सकते हैं कि आपको कौन सा variant यहां पर चाहिए कितना ज्यादा RAM और कित इस पर दिया गया है यहां पर भी आपको Gorilla Glass Victus Plus की production देखने को मिलती है चिपसेट यहां पर अफग्रेड हुए पहले Diamond City 1080 अब Exynos 1380 कर दिया गया है और battery वगए आपको वैसी बड़ी मिलती है camera भी यहां पर काफी impressive है और इसमें जैसी कि मैंने बताया चार साल की updates 5 साल के security सब्सक्राइब करें तो यह है दोस्तों हमारे दो अन्मोल रतन इनके बार में जो भी आपको कमेंट करना है आप कर सकते हैं वैसे हमारे वीडियो पसंदा दिए लेटेस्ट इंबॉक्सिंग्स चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें सपोर्ट करिए तब तक